राजधानी लखनऊ में आयोजित सोलर सिटी कार्यक्रम के अंतर्गत एक सेमिनार में नगर विकास मंत्री ए.के.शर्मा ने कहा कि उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा सोलर सिटी कार्यक्रम के अंतर्गत अयोध्या को एक मॉडल सोलर सिटी के रूप में विकसित किया जा रहा है, जिसमें सोलर रूफटॉप, सोलर हाई मास्ट, सोलर स्ट्रीट लाइट, सोलर ट्री, सोलर कोल्ड स्टोरेज, सोलर बोट, सोलर पार्क, सोलर वाटर कियोस्क की स्थापना एवं पंप स्टेशनों आदि का सौर ऊर्जीकरण कार्य सम्मिलित है। उत्तर प्रदेश राज्य ने गत सात वर्षों में नवीकरणीय ऊर्जा के क्षेत्र में उल्लेखनीय प्रगति की है। विगत सात वर्षों में लगभग 2100 मेगावाट सौर ऊर्जा एवं 2200 मेगावाट जैव ऊर्जा का उपयोग करते हुए प्रदेश में नवीकरणीय ऊर्जा क्षमता में कुल तिरालीस सौ मेगावाट तक वृद्धि की गई है।
उत्तर प्रदेश में रिन्यूएबल एनर्जी के लगभग 7000 मेगावाट के प्रोजेक्ट जो हैं वो पाइपलाइन में हैं और उनमें अब अब तैयार हो गए हैं। उसमें जवाहरपुर की 660 की मेगावाट की दो यूनिटें मतलब 1320 की, आ, हमारी पनकी में भी एक यूनिट 660 की तैयार हो रही है। हमारी ओबरा सी की यूनिट भी तैयार हो गई है। ओबरा डी हमने एनटीपीसी के साथ 1600 मेगावाट का काम करना शुरू कर दिया है। हमने अनपरा में भी 1600 मेगावाट की यूनिट लगाने के लिए कार्रवाई शुरू कर दी है। इस प्रकार इन सारे संसाधनों से मिल करके, जिसमें रिन्यूएबल एनर्जी भी शामिल है, उन सबसे मिल करके हम लोग उत्तर प्रदेश का वर्तमान में जो ऊर्जा का उत्पादन है, बिजली का उत्पादन है, उसको डबल करने की दिशा में हम लोग आगे बढ़ रहे हैं।